प्रदेश में बेटियों और महिलाओं के साथ बढ़ रही दुष्कर्म की घटनाओं के खिलाफ शहर जिला कांग्रेस अध्यक्ष राजकुमार पचौरी ने वीडियो जारी करते हुए स्पीकअप के माध्यम से बेटी बचाओ अभियान की शुरुआत की। मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष jeetu patwari के आह्वान पर पूरे प्रदेश में अभियान आज एक साथ शुरू किया गया। महिला अपराधों तथा अबोध बालिकाओं के साथ दुष्कर्म की बढ़ती घटनाओं से चिंतित कांग्रेस पार्टी द्वारा 2 अक्टूबर से शुरू किए गए प्रदेशव्यापी बेटी बचाओ अभियान के प्रथम चरण में शहर जिला कांग्रेस अध्यक्ष राजकुमार पचौरी ने स्पीक अप प्रोग्राम के तहत अपना वीडियो जारी किया। जारी किए वीडियो में उन्होंने कहा कि प्रदेश और देश में भाजपा की सरकार के रहते बेटियों और मां बहनों पर बहुत अत्याचार हो रहे हैं। उनके साथ आए दिन बलात्कार और हिंसा की खबरें लगातार आ रही हैं।
नमस्कार आदरणीय साथियों, आज कांग्रेस कमेटी द्वारा, मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी द्वारा बेटी बचाओ अभियान की शुरुआत की गई है, जो 2 अक्टूबर गांधी जयंती और लाल बहादुर शास्त्री जयंती की जी की जयंती से शुरुआत की गई है। प्रदेश में और देश में भाजपा की सरकार में बेटियों पर बहुत अत्याचार हो रहे हैं, महिलाओं से अभद्रता और कई प्रकार की घटनाएं हो रही हैं। हम चाहते हैं कि देश में और मध्य प्रदेश में बेटियों को सुरक्षित रखने और उनके अधिकार दिलाने के लिए विशेष कानून बने और उनके लिए विशेष सुरक्षा मुहैया कराई जाए। भाजपा सरकार बनने के बाद सागर जिले में ही आप अगर उठा के देख लें, इनका रिकॉर्ड निकलवा लें, तो जिले की कई क्षेत्रों में अबोध बालिकाओं के साथ भी कई घटनाएं घटी हैं, जिनमें अभी तक उन बच्चियों को न्याय नहीं मिला। ऐसे सख्त से सख्त कानून बनाए जाएं। इसके लिए हम और हमारी पार्टी चरणबद्ध आंदोलन करेगी और हम प्रशासन से मांग करते हैं कि आप कठोर से कठोर कानून बनाकर बेटियों के लिए उचित सुरक्षा प्रदान करें।
सागर से संजय तिवारी की रिपोर्ट।